जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र और इस video के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है आधुनिक इतिहास। और आज हम पढ़ेंगे उनचासवां एक्सरसाइज, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन एवं घटनाएं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। एक ही समझो एक तरह से विविध है कि जो भी घटना दिया गया है यह एक लिस्ट बना दिया गया है, तो इसमें जो अधिक इंपॉर्टेंट होगा उसमें एक बार बार रिपीट करूंगा, पर कोशिश करना सारा याद करने का। ओके, मीन्स कम से कम ऐसे याद हो कि आप ऑप्शन आए तो उस पर टिक कर दो। पहला यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय Congress means Indian National Congress, इसका स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में। अठारह सौ पचासी। इसके संस्थापक किन्हें माना जाता है? तो ए ओ ह्यूम को। ए ओ ह्यूम बम्बई में हुआ था पहला मीटिंग, बहत्तर सदस्य आए हुए थे। आगे पढ़ेंगे हम उसके बारे में। बंग भंग आंदोलन, बंग भंग आंदोलन ये स्वदेशी आंदोलन था, उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, बंगाल विभाजन के विरोध में। बंगाल विभाजन के विरोध में उन्नीस सौ पाँच में बंग भंग आंदोलन हुआ था। मुस्लिम लीग का स्थापना होता है उन्नीस सौ छह ईस्वी में। मुस्लिम लीग का स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में आगा खां और सलीम उल्ला खां के द्वारा, आगा खां और सलीम उल्ला खां के द्वारा बांग्लादेश की राजधानी ढाका में। कांग्रेस का विभाजन होता है उन्नीस सौ सात में, दो पार्टी बनता है, गरम दल और नरम दल। ये सूरत में जब अधिवेशन चल रहा था उन्नीस सौ सात में, उस टाइम ऐसा हुआ था। होम रूल आंदोलन ये उन्नीस सौ सोलह में तिलक ने भी स्टार्ट किया था पुणे में, और एनी बेसेंट ने किया था मद्रास में। लखनऊ पैक्ट दिसंबर उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था, वही होता है लखनऊ पैक्ट। मोंटेग्यू घोषणा, मोंटेस्क्यू घोषणा मीन्स घोषणा बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को हुआ, जिसमें भारत मंत्री लॉर्ड मोंटेग्यू की घोषणा हुई। रॉलेट एक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस मार्च उन्नीस सौ सोलह को होता है। इसे काला कानून भी कहा जाता था क्योंकि इसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। साथ ही नो दलील नो अपील ऐसा कुछ था कि उसमें कुछ अपील भी नहीं कर सकते थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हो गया, जनरल डायर के द्वारा करवा दिया गया ये। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस में आता है, शौकत अली और मोहम्मद अली के द्वारा ये हुआ। हंटर कमेटी की रिपोर्ट प्रकाशित हुई, इसे हंटर रिपोर्ट कहते हैं, उन्नीस सौ बीस में अट्ठाईस मई को जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित ये रिपोर्ट आया हुआ था। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन उन्नीस सौ बीस दिसंबर में हुआ था। इसमें असहयोग आंदोलन को प्रस्ताव पारित किया गया था कि वो सब अब असहयोग आंदोलन करेगा। असहयोग आंदोलन का आरंभ होता है एक अगस्त उन्नीस सौ बीस से महात्मा गांधी के द्वारा। फिर होता है चौरा चौरी कांड, गोरखपुर में एक कांड होता है, चौरा चौरी जगह है, वो होता है पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को। ये उत्तर प्रदेश में असहयोग आंदोलन इसके बाद स्थगित हो जाता है। रिपीट कर लो इसको, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्यों बंद कर दिया? क्योंकि चौरा चौरी हत्याकांड हुआ इसके लिए।
स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923 को होता है, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा। अभी तो तीन चार बार पढ़ चुके हैं ये सब चीज़, अब तो आपको याद हो जाना चाहिए। बार बार देखो, कभी ऐसे याद करना कि भूलना नहीं, एग्जाम में इसमें कंफ्यूजन काफ़ी अधिक होता है। स्वराज पार्टी का स्थापना 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924 अक्टूबर में सचिंद्र सन्याल के द्वारा, सचिंद्र सन्याल के द्वारा। साइमन कमीशन नियुक्त हुआ था 1927 में। जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन किया गया। इसमें एक भी इंडियन नहीं था, ओके। और साइमन कमीशन इंडिया आया था 1928 में 3 फरवरी को। साइमन कमीशन का भारत आगमन कब हुआ? 3 फरवरी 1928 को। भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध हुआ और उन पर लाठी चार्ज हुआ। सैंडर्स ने उनको लाठी से ही मार दिया, ओके। नेहरू रिपोर्ट आता है 1928 में अगस्त में, पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष थे। आगे दिया गया है बरदौली सत्याग्रह। बरदौली गुजरात में है, अक्टूबर 1928 में हुआ। गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में आंदोलन हुआ। लाहौर षड्यंत्र केस 8 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को हुआ, जिसमें भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका गया। कोई लोग मारे नहीं गए क्योंकि इनका टारगेट ही था किसी को मारा नहीं जाना। आगे कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस का दिसंबर, जिसमें पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव रखा गया था। इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। आगे पढ़ेंगे, वो लिस्ट पूरा दिया गया है कांग्रेस का। स्वाधीनता दिवस की घोषणा 2 जनवरी 1930 को किया गया। 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई। नमक सत्याग्रह 22 मार्च 1930 से 5 मार्च 1930 तक चला। गांधी जी के द्वारा साबरमती आश्रम से दांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया गया। नमक सत्याग्रह, जिसको दंडी यात्रा कहते हैं, 1930 में चला। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 को हुआ। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 को हुआ। प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित हुआ। जितना भी गोलमेज सम्मेलन हुआ तीन ही हुआ, सब में प्रधानमंत्री यही मैकडोनाल्ड था और तीनों में शामिल होने वाले कौन थे? भीमराव अंबेडकर। महात्मा गांधी ओनली दूसरा गोलमेज सम्मेलन में गए हुए थे, वो भी असफल रहा। डॉक्टर इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता, सॉरी गांधी इरविन समझौता 4 मार्च 1931 को हुआ। महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की गई। फिर होता है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 दिसंबर 1931 को गांधी जी ने इसमें भाग ले लिए। कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचायत ये छब्बीस सॉरी सोलह अगस्त 1932 को हुआ। मैकडोनाल्ड के द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान कर दिया गया। पूना पैक्ट 24 सितंबर 1932 को होता है। गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच एक समझौता हुआ, जिसमें सांप्रदायिक पंचायत में दलितों के लिए एक प्रांतीय विधानसभा में पृथक निर्वाचन प्रणाली को समाप्त कर उसके लिए इकहत्तर के बदले 148 स्थान सुरक्षित कर दिया गया। आगे तीसरा गोलमेज सम्मेलन ये 1932 में होता है 17 नवंबर को। इसमें कांग्रेस भाग नहीं लेता है क्योंकि दूसरा भी असफल हुआ, पहला भी असफल हुआ, कोई भी गोलमेज सम्मेलन सफल हुआ ही नहीं। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ मई 1934 में जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और एस एन जोशी के द्वारा। फॉरवर्ड ब्लॉक का स्थापना किया गया उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। मुक्ति दिवस मनाया गया 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुस्लिम लीग के द्वारा। कांग्रेस मंत्रिमंडल के त्याग पत्र पर उन लोगों ने यह मनाया। पाकिस्तान की मांग होती है 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। अगस्त प्रस्ताव ये होता, वन मिनट, अगस्त प्रस्ताव होता है 8 मार्च 1940 को, वायसराय लिन लिथगो थे उस टाइम। क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव 1942 में मार्च को स्टीफन क्रिप्स थे। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी के द्वारा। शिमला सम्मेलन 1945 को हुआ 25 जून को, सभी राजनीतिक दल इसमें शामिल हुए थे। नौसेना का विद्रोह हुआ 19 फरवरी 1946 को। इसमें मीन्स नौसैनिक जो थे हमारे इंडिया के, उन लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया कि इंग्लैंड का जो सैनिक को जो फैसिलिटी देते हो वो फैसिलिटी हम लोगों को भी दो। ओके, तो मुंबई आईएनएस तलवार के सैनिकों के द्वारा मीन्स वो विद्रोह हुआ। प्रधानमंत्री एटली की घोषणा होती है 1946 को 15 मार्च में कि भारत को हम स्वतंत्र कर देंगे। कैबिनेट मिशन का आगमन होता है 1946 22 मार्च को। ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्य Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं एबी, एबीपी अलेक्जेंडर का भारत आगमन। कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन 16 मई 1946 को हुआ। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग के द्वारा किया गया। अंतरिम सरकार की स्थापना 22 सितंबर 1946 को नेहरू प्रधानमंत्री बने। अंतरिम सरकार के रूप में पहले प्रधानमंत्री कौन बने थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। माउंटबेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय माउंटबेटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। स्वतंत्रता की प्राप्ति 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। फिर आगे भारत गणतंत्र की स्थापना 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र होता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति बनते हैं। भूदान आंदोलन 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ। इसकी शुरुआत पोचमपल्ली नलगोंडा जो कि तेलंगाना में है, विनोबा भावे ने किया था। रामचंद्र रेड्डी ने सबसे पहले भू भूमि यहाँ पे दान में दिया। तो यहाँ इसको एंड करते हैं। आगे दिया गया मीन्स भारत के महान शहीद कौन कौन थे, उनका नाम क्या था, उनका शहीद कैसे हुए, सब दिया गया है। तो वो एक अलग लिस्ट है, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक और शेयर जरूर कर दो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।